Hello friends, I am champion Mahipal. आज हम Inheritance के बारे में सीखने जा रहे हैं इस एग्जाम्पल की हेल्प से। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक क्लास बनाई x, इसमें मैंने एक मेथड क्रिएट किया शो x। Okay, तो शो x simply कर क्या रहा है, ये प्रिंट कर रहा है x को, nothing more than that. Then अब हम Inheritance का यूज़ करते हैं। इस क्लास को हम Base Class अज्यूम करेंगे एंड y एक नई क्लास बनाते हैं क्लास y, जो कि डिराइव होगी x class से। तो Inheritance का यूज़ करने के लिए हम यूज़ करते हैं कीवर्ड एक्सटेंड्स का। So y extends x means जो y है वो डिराइव क्लास है and x is base class. तो अब हम यहाँ पर एक y class बना रहे हैं x class का यूज़ करके। तो जो y class होगी उसके अंदर x के तो सभी Features होंगे ही, प्लस हम कुछ और Features भी ऐड कर सकते हैं। तो y class में अब शो x तो है ही, हम इसमें क्रिएट करते हैं शो y, जो कि वॉइड रिटर्न टाइप है और सिंपली क्या कर रहा है, y की वैल्यू y print कर रहा है। ओके, तो भाई ये हम एक नई न्यू क्लास बनाते हैं Inheritance. इसमें हम क्या करते हैं, मेन फंक्शन बनाते हैं और एक y का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं स्मॉल y नाम से एंड उसे न्यू ऑपरेटर की हेल्प से मेमोरी एलोकेट करते हैं। तो अब हमारे पास क्या है, एक y class का एक स्मॉल y object है जिसके अंदर क्या चीज़ है, एक x के मेथड्स एंड y के मेथड्स। x का एक मेथड है शो x and y का मेथड है शो y। तो अब हम y dot operator की हेल्प से दोनों show x and show y को कॉल करते हैं। ओके, और मैं इसे Inheritance डॉट Java से सेव कर चुका हूँ। तो आइए इसकी आउटपुट देखते हैं हम, क्या ये सही तरह से काम कर रहा है। Java c inheritance dot Java, ये कंपाइल हो गया। तो आइए इसे रन करते हैं। Inheritance x and y यहाँ पर प्रिंट हो गए, तो मीन्स हमारा Inheritance सही से काम कर रहा है। तो ये है inheritance. Thank you very much.